कि हैं घ्लाव फ्रेंड वेलकम डू ढू दिबीप्विएसि प्रेडफॉर्म आज NCRT हिस्ट्री सिरीज में हम लोग क्लास सेबन का चेप्टर थ्री करने वाले हैं और क्लास चेप्टर जो हमारा थिरी है क्लास सेवन का वो है दिल्ली सुल्तान के बारे में विसेकली हम लोग दिल्ली सल्तना चिसको बोलते हैं यहां पर दिल्ली सुल्तान लिखा गया है तो दिल्ली के एरिया में दिल्ली पर जिन्रों ने सासन किया जिन सुल्तानों ने उस पूरे पांच बंसों को देखेंगे पा पान से छे सासक उनको हम देखेंगे इस पूर्य दिल्ली सल्तनत के पिरियट को इसके पहले थोड़ा सा हम बैग्राउन जानेंगे तो अच्छा रहा है क्योंकि आप बैग्राउंड समझ लिजाए जो हमने अभी तक चेप्टर टू में हमने देखा था वहां तक थोड़ा चीज़ों समझेंगे फिर इस चेप्टर में आएंगे ठीक है तो मजाएगा पढ़ने में हमने देखा था आट सो से नौ सो और एलेस्ट हजानी तक में चल जाते हैं तो चोल लगे दम देखा था रही जो लग कि पढ़ने महें तो यह चौल की अजीटम था सवालबूस廗 का सब्सक्राइइ ले Limited के आसवाले चहत्रों में यह सपासबर्ण runs यतॉर्ण तोमर राजपूत देली और आजमेर के उपर च्शाषण करते हैंCH personality विद्धित हराते हैं प्रिधि विराज से के एंग तोछ फद जिसको प्रिधि विराज चोहान भी बोला गया और यह कौन से बंस के था तो चोहान बंस का तो तोमरों के बाद तोमर राजपुत के बाद पिर्थी विरा ठड़ आता है जो दिल्ली और आजमेर वाला छेतर पे कब्जा करता है बट एंफॉर्चुनेटली 1191 में कि होता है तराइन ए वार ठराइन बैटल ऐस ठर्ड़ ठाल मुहमिद गऔरी जो कि आगर हम बात करें मुहम्मद गवरि के बारे हम जानेंगे थोड़ा सा मुहम्मद गऔरी Master geheel जो कि था कहां का गजनी कि अ अक्यक्र ध Pastor का ये अकर्वन करता है दिल्ली और वालाative वाला जाता है अगले ही साली 1192 में सेकंड वैटल होता है तराइन का इसमें पिर्थी वी राज चोहान मिन्स्ठड हार जाता है और दिल्ली अजमेर वाले छेत्रों पर अगर जो कंट्रॉल देखते हैं तो मुस्लिम समराज की निव आ चुक है मतलब मुस्लिमों ने मुहम्मद गौरी ने दिल्ली और रजमेज पर नियंतरन कर लिया और मुहम्मद गौरी को ही इंडिया में अगर हम बात करेंगे तो मुस्लिम समराज का बास्तिविक संस्थापक भी माना जाता है इसके पहले मुहम्मद गजनवी आता है जो 1712 कर्मन करता है उसका मकसद केवल क्या रहता है बस लुटना उसका मकसद केवल यहां से धन की प्राप्ति होती है वो उतना ज़्यादा दिमाग नहीं लगाता है ठीक है ध्यान रखिया जो उसने स्वमनात के मंदर को लुटता है यह सारे चीज़े हमने देखा था पिछले चेप्टर से कंड में तो वो था मुहम्मद गजनवी वो भी गजनी कहीं था बट उसके बाद हम देखते हैं गजनी पर गोर बंस का सासन मतलब गोर बंस का सासन होता है और वो आता है मुहम्मद गौरी ठीक है एलेवन अगर इमेज पर कंडॉल भी कर चुका है और मुस्लिम संवराज का इसे ऐसे ही बोला गया बास्तिविक इसस्थापक क्यों क्योंकि इसके बाद मुस्लिम जितने भी सुल्तान आयंगे मुस्लिम के सारे किंग जो आते है पूरे मिडैवल में देखते हैं न केबल मुस्लिम मोगल तक रिच्ट से बार लिचे में आएंगे और मुस्लिम स्माराज नहीं तक हैं अंग्रैज के बाद मुश्च्ग समराज बहुत थी तो हम ने उस-चीजा को देखा यह चीजा हम ले दिखा यह हमारी बैगराउड था है बिच पर भा यह को पढ़ने दिल्ली सल्तनत गवाड़ इसे बंस डैनस्टी त्हीं को देखने वाले शेप्टर में 15-26 के बाद मुगल बंस आता है तो मुगल बंस अलग चैप्टर हो गया ठीक है मुगल बंस ने दिल्ली ही नहीं दिल्ली क्या बहुत आसपास पूर्य हूल इंडिया को उन्हेकर ने सासन किया है लेकिन हम इसमें द ये लिटा के पास सबसे बड़ा जो kingdom बना था चोला बना था फिर हमने अभी तक कोई भी ऐसे सामराजिक को नहीं देखा जिसने दिल्ली को रजधानी बना था ठीक है डिली सबसे अगर दिल्ली का नाम आता है डिली आगर हम देखते हैं इतियास में तो 12th century के बाद 12th century के टा से हम चीजए हैं कि चुछारों को तो एसके बाद तोमर और चौहां थे ऊसे में देली बहुत ही महत्त्वाइब वानीजी के इंदर बन गया क्योंकर दिल्लि बहुत उस टाइम की बात करते हैं जैन वेपाय है रहते थैंझे लृ झॉक्त कि बहुत इमीर थे और उन्हें बहुत सारा मंद्रों का निर्मान कर रहा विए सबसे महत्मून जरो याद है याद रखना में उस टाम जो शिक्षा चलता था कंश जो पहांपे कोई बनते थे वह क्वएन का ना था तेली मोज पशन पसो आशी के ता सब्सक्राइब तरह का में तरह का मेटल था मिडिलो को फ़से मारता जोर से दोखे तो ता पंच मार्क पंच आहत के सीखेया पंच मार्क कोई तो इसमें कौन कोई चल रहा है देली वाल कोई ठीक है ध्यान रखेगा कर भार कर दिली का ट्रंसफोर्मेशं किस तरह से स्पष्धानी में और जब दिली ऐसे से रजधानी बना था तो उसे में दिली के कंट्रॉल मी जो भी दिली प उसे कंट्रोल इस बहुत बड़ा इंडियन सब कॉंटिनूनियल पार्ट था दिल्लीалась हो हुगा आज में हो गया पंजाब हो गया रियाना हो गया उसमें जो भी था सारे दिल्ली के अंदर में थे ठीक है बहुत बड़े एरियास तक तो इसके बारे में बता जा रहा है कि यह सारे स्टार्ट कब होता है दिल्ली का रधानी बनना कब स्टार्ट होता है जब दिल्ली सल्तनत स्टार्ट होता है 13th century के starting मतलो 1206 में जब दिल्ली सल्तनत में पहला बंस गुलाम बंस के स्थापना होती है जहां रखेगा अभी गुलाम बंस कहा गया गुलाम क्यों नाम था तो मुहम्मद गौरी जो जीत चुका था अभी देली को मुहम्मद गौरी एम जी मुहम्मद गौरी की मिर्ती होती है है बारा सचों में और यह रखता था अपने पास गुलाम गुलाम का काम था सेवा रख करना कर यूद में साथ जाना यह था गुलाम तो मुहम्मद गौरी के अगर हम बात करेंगे तो बहुत सारे गुलाम थे बट चीजों को समझेंगे तो पो इसका जो एक गुलाम होता है कुत्ब दिन एक वक मैंने का वह दो तो तो ये का हो जा रहा है आख कुतूब दीन एक एक गुलाम है कुतूब दिन एक वक के पह स أن शाले मर जाने के बाद ये मरने के पहले बोला होगा ना मर जाने का तो नहीं बोलेगा तो वो उसे मुहम्मद गौरी ने कूत्व दिनेवक को दिल्ली का सासन स्वाप दिया कि दिल्ली और अजमेर का सब्सक्राइब भाई तुम करो कोई दिक्कत नहीं फिर अब गजनी भी से कंट्रोल में था अभी इत इस उदालेक उड़ाया था बक्तियार खिल जी इसका सेना पतिता मुहम्मद गौरी का बट उसको में इसमें नहीं दिखेंगे आगे चलते हैं ठीक है तो गुलाम बंस के स्थापना बारासो छे में होता है कुतुब दिन एवक के द्वारा जो बारासो छे से लेके बारासो अगर हम ताकतवर देखेंगे तो वह था इल्द उत्मीश ठीक है जो कि करीव करीव 26 तक सासन करता है बारासों 10 से बारासों 36 तक आगे हम देखेंगे देली सुल्तान विल्ट मेनी सीटी इन दे एरिया डैट भी नो ऐस देल ही देली सुल्तानों ने बहुत सारे अलग-अल सब्सक्राइब ने जिसका जैसे मनुगा उस तरह से बसाते गया ठीक है अब देख सकतो हो यह सारे कि याद रखेंगा इसमनाम महत्पुन है एक टाइम लाइन है पूरा दिली सल्तान कौन कौन से दिली सल्तनत पर रहे हैं जैसे कि राजपूर डायनेस्टी डिली क्या सपा मैं पर राट वेरा चौहन तो बेसिकली सब आपको याद नहीं रखना याद यह सब रखना कि अर ली तुर्किस मैं और पांच डायनेस्टी पहला गुलाम वंस लोगया अरली तुर्किस तुर्क से बलाउं करता था यह अर लुख ये हैं गुलाम बस पूरे क्या है या मैं कि मैं एक ट्रीक देता हूं याद रखेगा सब कुछ आता है मैं बोलूँगा गुलाब या गुल खीले तब गुलाब खीलियतफ सुगंध लो मैं ने पांचों डिनेस्टि को बता दिया जो कि दिल्ली सल्थनत के नामसे जाना आते हैं यह बहुत वार एक जाम ने बिसक्रीली बहुत सारे एक जाम होएं पूछा है करम से बता है दिल्ली सल्थन करम से कौन कौन से आये थे पहले गुला पर सू से सयद बंस फिर लो से लोदी बंस आपके सामने ये सारे बंस आपके सामने है मैं एक ची बताओंगा कि किसी किस के बारे में आपको क्या क्या याद रखना है देखिए इसमें आप चारो याद रखिए थोपित हाई पार और डवरे की onu की सस्जा के बारा है careless कर नाम को बलवन के बारे में बहुत जाता स्वाल थोल सवान को महल थोड़ सब्किनरा समसुदिन एक तोबरे में कुछ-कुछ आता करें खिल जी बंस्य हम देखें सबसे महत्मून याद आखें है अलाउ दिन खिजी को सबसे महत्मून डेट भी आधर रहें इसका क्योंकि अभंव एक देखती देखते आएगे अगर अगर याद नहीं होता है तो अपने पास छोटे सौट नोट एक पेज का टुकड़ा लिए उस पर लिखे जो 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 चीज यह नहीं मुझा हिस्ट्री कुछ भी अगर याद नहीं होता है तो उसका आप उसको अपने दिवाल पे चिपका लिए चार पांथ दसवर देखिया तो खोड़ याद वाद फिसको अटा देचेए तो लगा वंस पर देखेंगे हम लोग मेंली इंगया सुदेन तुगलक मुहमद बिन तुगलक को जाला देखेंगे और फिर एफस्ट को जाला देखेंगे बट लेकिन तीनों महत्पून वाले चीज लिखें और भी बहुत स रा कि इसमें खिज्र खाँ अगर हम देखेंगे जो जिसने सज्दम्स का स्थापना किया था बस इसको देखेंगे लोग डजन की में गर और पता लिज्वग दिन सब्त के वापने के बार्च को यह एंगए इसको देखेंगे राइठ वार फ आपिया रिए मेर चल जलतनत के बारे में कैसे पता चलता है बहुत सारे जनकारी बहुत सारे जनकारी मिलता है इस पेसलिए अगर हम देखते हैं सबसे अगर महत्पून देखते हैं तो वो हमें इतिहास पाया चलता है वो चलता है इतिहास से इतिहास हम लोग हिंदी में इतिहास बोलते हैं और उसे परसियन में तारीक बोला गया क्या बोला गया तारीक कि तो बहुत सारे किताब निए का लिखँ दूरिखिया तारीक फिरोज साही तो से बहुत सारी प्रभाट दे辛苦 है नियुक्ते का अगर बातलि सोरी पैरसियन से बुला गया तारीक यह ल rozp तरह तारीक बहुत सबते लोग यह नोकी किसे brakes में लिखा टारिक लिखा जो कहीं सुल्तानों के पूरी इतिहास हो बताता यहीं चीजिए भूला जारा है हालाकि हम देखेंगो कि यह तारिक लिखने वाले त्यारिक को लिखता था तारिक लिखने वाले चाहित वह लंड्स जो भी घटनाए घटे उनको लिखा और यह एडवाइज रूलर्स सा जो भी सासक थे उसको सलाह देते थे कैसे सासन करना है कैसे आपको चलाना है यह सब क्योंकि देखिए जो भी आपी कैबिनेट काउंसिल आप मिश्रों होते क्या करते हैं वो कहीं ने कहीं देते हैं ना पी दीजों को समझ पा रहे हुए हुँगा के आगे देखें गे औरीका शेयं आप यह जासन करें वह नए संकत हो सब कٌणेया मिले उस तरह पर उन्लोग जोर दते हैं जोर बीकिकिस अंक्शै नयाहि चक्र ध्यान की एक U fps फकर ए मुदावर हैं फकर मुदाविर इतिहास कार है उन्होंने बताया है 13 सेंचूरी में लिखा है कि नियाय चकर कैसा था उसने अपने किताबों में लिखा क्या लिखा है कहा कि एक किंग कैनोट सर्वाइब विदॉट सोलजर बिना सैनिक एक राजा सर्वाइब नहीं कर सकता है और एक जो सैनिक है वो बीना बेतन की नहीं रहे सकता भीया सैलरी कं फूंब रिविन्यू कलेक्टटफों न पीजन और सैलरी कहां से आएगा तो सैलरी आएगा जो पीजन्ट के दواरा जो रिविन्यू कलेक्ट होगा जो भी उससे में किसान है वह अपना राजस्व देंगे वह जितना उनका उत्पादन होगा उसे करने राजस्व देंगे तो तभी तो सैनियों को बेतन देपाएगा राजा ना राजा तो पैसा छाप नहीं रहा का but not Cincinnati only when they are backlash in a अभी किसान भी है किसान कब दया रिबर विए किसान कभ करदेगा लक्त चाह dużo होना चाहिए उतना प्रटक्ष नियए कि सब कोष रहेगा कि संसम्रिद रहेगा तभी दब को किसान देगा राजा को पैसा राजा को मतलब revenue यही बोला और यह कैसे होगा भीया किसान कैसे खुश रहेगा जब राजा प्रमोट करेगा justice को और honest governance को जब राजा नयाय को और इमंदारी रूप से प्रसासन को चलाएगा इमंदारी रूप से सासन को चलाएगा तब उनके जनता खुश रहेंगे यही बात इसमें होगा है कि नयाय चक्र है यह अगर अच्छा नयाय करिएगा तो सही रहेगा यह कह रहा है कि पहले पेपर बनाओ उस पर लिख हो फिर उसके बाद मेल्टिंग गोल्ड तो हैलाइट इंपॉर्ड फिस वहाला कि जो जो महत्पून महत्पून ची लिख हो उस पर सोना को गला-गला के डालो तो वह हैलाइट करेगा फिर प्रिपेरिंग दबाइन फिर उसको वाइंडिं हैं उसहरे मेज़ें मेले डीली में रहते दें वह साइदी गाव में रहे हैं वार्जला, सुल्तान उन्होंने अपनी इतिहास में हमेशा सुल्तानों के लिए लिखा और वो चाहते थे कि हम सुल्तान के बारे में लिखेंगे इतिहास सुल्तान नहीं जीता वो जीता सुल्तान हमें बहुत जादा धन देका हमें बहुत जाथ इनाम देगा। जीसे मैं नीरी बाहमण को लेंड आउ ग्रांट के लिए न बाहgreg प्रस्थिक रचना की। परस्ति करें नो हरिसेन ने किया परियाख परस्ति करेंट तो कहने कि उसे पोश्ट मिलता था राजदरवार में उन्हें इजत मिलता था यह पैसे भी मिलता जो भी उस टैम था वो चीजें क्चाराके देज ऑथर एडवाईस रूलर्स उनदे नीड प्रेजर्ऑ एड़ील सूसल ओड़र बीस्ट ऑन वध्रेट टेडड और जीतने भी यह कहन के वडिकर्डूर्य लेखक रहें हमिशा सासा को जैने सिह अधिकार और लिंगवेद पर अधारिद किस पर धारित तो जन्म सी जन्म के बाद जो अधिकार प्राप्त होते हैं और लिंग भेद उसमें जो लिंग भेद चल रहा था मैहिला और पुरुस के बीच में बहुत ज्यादा उसमें समानता है जेंडर इनेकुलिटी था उसके बारें बता जाय रहा है कि इस पर ही फोकस लोग नहीं सामत होते थे बट फिर भी चीज़ें चल रहे थी देखे बारें च्छतिस में जब इल्ट उत्मीज मर जाता है देकि मैंने क्या बारास अच्छे से लेके बारास हो दस तक एवक एवक आएंगी कुत दिन एवक एवक बारास दस में ही अराम साहता है कुत दिन भी का बैटा होता है बटो वो स उतना सही नहीं होता है म योगिन नहीं हो पाता बारास दस से लेके बारास अच्छतिस तक रहता है तीम Pink mister रजिया सुल्टान जो की बाराइस चालिस या बाराइस चालिस देता है कहीं कहीं दोनों जहां रखेगा तो अध्यास सुल्तान पहली महीला सासक इंडिया की इंडिया के पूरे अगर बात करेंगे पहली महीला सासक भारत यह ठीक है देहार कि अभी तक कोई भी महारत में महीला सासक सासन नहीं कि थी कि देखिए इस ची को समझ ये कैसे उसमें लिंग भेज़ था रग बाराव च्छतिस में सुल्तान इल्टुतमिस की बेटी रजिया सुल्तान जब सुल्तान बनती है तो में देखिए मिनहाज एस सिराज ध्यार किया दक्रॉनिकलर ऑफ एज मतलब उस टाइम का ये लेखक है म इल्टुतमिस के बेटों से बहुँ ज़्यादा वो एबल और क्वालिफाय थी रजिया सुल्तान इसलिए उसको गर्दी वे बैठाय थे ल्टुतमिस ने बट ही वाज नौट कमफ़टेवल एट हैविंग अ क्यून ऐस रूर बट धिहान रखेगा ये एक रानी के इसको सा ब्ल्ट हैपिट हरओ टेम टूरू इंडिपेंडली जितने भी नोबल शतक्याब्त जो भी अमीर भकस उसमें जितने बी सामत थे जो राजा को हैब राजा के आथके अंस में काम कर देते तहो जितने भी उसमें के द्रिया के यह उसमें दरवार में जो भी नोबल से रहें अमीर लोग रहें वो नहीं खुस थे इस चीज़ पर की एक महीला सही से स्वतनतरूप से सासन कर पाएगी अगर सासन करना भी है तो नहीं कि पूरे वह मतलब से रानिक रूप में रहे सब कुछ हम लोग करेंगे लेकिन सब्सक्राइब से नहीं मान रहे थे इसलिए उससे बाराश चालिस में गद्दी से रज्य सुल्तान को हरा हमार को तो हटा दिया था था रखेगा रज्य सुल्तान को हत्या करती गई थी ठीक है के उनके द्यान रखेगा वह को डाकवूं को दवारा आगे चीज़ेघा आगे चलेंगे मिनहाज इस biblical क्या सोच था रज्य के बार में यह मता रहा है मिनहाज इस सिराज के बात करेगा सोचना था कि क्योंटक्यूइन रूल विंड अगेंस ऑईडियल सोशल ऑर और समाज व्यस्था बनाई है कि इसतरा शमाज चलेगा हूं हमेशा पूरुसव कर डिन तो बोला कि पुरुसों के अधिन होना चाहिए ना कि वो रानी बन के शासन करेगे यह यह भगवान के खिलाफ है यह देर फुर आज इन रजिस्टर ऑफ गॉर्ड की एसन उन्हें बोला कि खुदा की रचना के खाते में द्यार रखेगा यह बताया वहिए खुदा की रचना के खाते में उसका ब्यावरा चोंकि मर्दों के सुची में नहीं आता है इसलिए इतनी संदार खुवयां भी उससे आखिर हासिल क्या हो मतलकि यह कहा दिया नहीं एक हुआ सुख है इतना कॉलिटी था कुछ भी था फिर भी क्या फैड़ा उसके इतना क्वालिटी रहने में के बाद भी कोई भी फायदा नहीं हुआ क्योंकि जितने भी चीजे हैं वो पुरुस के हाथ में तो कोई फाइदा नहीं हुआ उसने अपने सारे सिक्कों पर रज्या ने और सारे अभी लेखों पर रज्या ने क्या नाम लिखाया अपना इल्टुत्मीश की बेटी क्या लिखाया द्यार रखेगा कि दीजवाज कॉंट्रास्ट टुदक्यूइन रुद्रमा देवी करा कि एक रुद्रमा देवी रानी है उसके बारे में देखते हैं जो ककत्य बंस की थी वरंगल में काकत्य बंस से आगे पढ़ेंगे तो काकत्य बंस में सासी का थी रुद्रमा देवी महिला ही थी उसके बा आपने आपको एक पूरुस बताया अपने आपको सारे सिको पर पूरुस नाम लिखे खूरारखेगा कि लोग समझे कि यहalis की पूरुस आसन कर रहा है ठीक है आगे इतिहास में जाने कि पूरुस आसन किया तो अन्दर करा नादर किया क्या जोगी काश्मीsters में ने आपकेम अ उसने अपने टाइटल को दीदी से दीदा रखा क्यों कि हमें बही कि हम किया है भाई या हम एक सासाख है है तो दिख सकते हूँ कि जेन्डर इन्यकुलिटी कैसा चल रहा कि एक महिला आपने आपको सासा की रूप में में भी डिकलेर नहीं कर पारी और अलोग उसको मान भी नहीं नहीं रहे हैं ठीक है कि इसको यह मत्तों यह टॉपिक है ठीक कि द्यान रखेगा किस तरह से यह बता जा रहा है यह दिल्ली सल्तनत कैसे गरिशन सहर से समराज बन चुका था गरिशन मतलब कि इस गिलाबंदी होता है उसों गरिशन बोलते हैं यह पूरे दिल्ली सल्तनत का जो यह आप देख पा र से लोगों ने किया दा सुल्तान से लिडूम कंट्रॉल दे हिंटर लैंड ऑप द सिटी हिंटर रैंड मत क्या होता है सहर के बॉंडरी पे जो भी सहर बसे हैं या उनके बॉंडरी उनके आसपास वाले जितने छोटे-छोटे पर देस हैं उस पे नियंतरन ना के बराबर था सुल्तान होगा ठीक है ध्यान रखेगा और यह बता जा रहा है कि एन वे एन वर देर फोर डिपेंडिन अपॉन ट्रेड ट्रिब्यूट और प्लेंडर फोर्डर सप्लाइब बला की और भी क्या था अब देखो जितना एरिया को कंट्रॉल में रखेगा तब तो उतना ही ज से जो आ गया जो आ गया लोग लोग राजा को दान कर रहे हैं राजा को भीट प्रदान कर रहे हैं वो था या लूट में जो भी समान जो लूटा उटा कोई सहर को जीता तो उसमें जो भी रिसॉसे जा रहे तो उससे ही काम चल रहा था हलाकि बहुत बड़े अडिया कंट् उखिए असरे लोग वहवाँ के जो भी कैलावंदी सासटí पहुते अब देखो आपने एक यहां पर पुरा कंट्रोल है अब ही यहां पर कंडॉल करना तो बहुत दिकत हो जाएगा यहां पर अगर कोई छोटा छोटा राज है उसको भी दिल्ली के अंदर में राखना तो थोड़ा कॉम्मूनिकेशन उसमें फोन है इमेल तो रहा नहीं रहा ना तो प्रोल्म तो था ठीक है यहां पर बंगॉल में करना है के लोग यूद कर ले रहे हैं ठीक है मैं तो राजा खिलाब भीड़ जा रहा है मैं तो दिल्ली सल्टन तो खिराब और खराब मौसम भी था तो सही से कॉम्मूनिकेशन नहीं बन पाता था दस्टेट वाज आल्सो चैलेंज वाई मूगल इन्वेजन फ्रम अफगानिस्ता किया तो कहीं न कहीं यह सब दिल्ली सुल्टान दिल्ली सल्टन तो कमजोर किया रहा है मैं भी खुलाम बंस की बात नहीं कर रहा हूं मैं पूरे दिल्ली सुल्टान की बात कर रहा हूं तीन सो टैंपिर तीन सो का टैंपिर तो उसकी में बात कर रहा हूं उसमें मुगलों न चैले साइधी सुल्तान ने चीजों को इस चैलेंज को टैकल कर पाया इट्स एक्सपेंशन ओकर दूरिंग रेन ऑफ गया सुधिन वलबन और यह सारे जो एक्सपेंशन का काम हुआ यह दिली सुल्तान एक बड़े एरिया में दिली सल्तनत बढ़ा तो बलबन के टाइम में सम्राज को बढ़ाया और मुहमद तुगलक ने भी सम्राज को बढ़ाया मैंने बते के यह सारे महत्पूने ठिक है यह तीनों राजा बहुत महत्पून है इन्हों ने दिल्ली सलतनत के जो पूरे एरियां को बहुत बढ़ा आगे बढ़ाया ठीक है तो फसेट भी मात भी Zar את टेर अफ सुल्तान एंड एंड कॉंसलिडेटिंग दे हिंडर लेंड दो गरी सों गरी संटान का रहा कि जो पहला भीत्री सिमाओं में जो अभियान हुआ तो जो हिंडर लैंड है जो दिल्ली के आसपास के जो छेतर हैं से छोड़े इनको कंट्रॉल करने के लिए पहला अभि अभियान में फोरेश्ट बेर किलेर इंड गंगायमना दौवा पहले जो इस तो मभियानवा तो गंगायमना की किनारी जो भी गंगायमना जो द्वाव था उसके पास जितने भी जंगल से जंगलों कटाई हुआ ठीक है हंटर गैदर एंड पास्ट्र जो भी उसमें उहां जो हंटर गैदर जमत सिकारी जो रह रहे थे जो भी उसमें चरवा चरवाहा रहा रहे पसुपाला करह रहे थे उनको उस जगह से हटाया गया मतों एरिया को देखे बढ़ा रहा रहा है अभी कटने छटने करके बढ़ा रहा है इस लेंड वा गीवन टुट पीजिंट अन अगरिकल्चर वाज इनकरेज अभी जो जगह हुआ एक किसान ने उद्द जया गया किसान लोग अब उसमें खेती कर रहे हैं खेती वह रहा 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 तो राजा अमीर हो रहा निव फोर्ट्रेस नैने किले बने नैने सहर बने और यह सारे ट्रेड रूट को कहने का मत तो प्रोटेक्ट हुआ जितने भी अब देखो बड़ा बड़ा पूरा अब एरिया बढ़ रहा है तो लोग बैपार करें तो जो भी बैपार वाला जो एरिया है जो रोड है रूट है उसको भी पर्ट्रेक्शन मिला रादागद्वार प्रट्रेक्शन मिला कि लोग सब्सक्राइब उसके सब्सक्राइब बंगाल के तरह इधर के तरफ अभी बॉंडरी पे काम हो रहा था हिंटर लेंड पे भी तरी छेतर रुपर जो बॉंडरी के अंदर वाले चेतर है ना उसके अंदर में भी काम हो रहा था उसको मजूद कर रहा था अब क्या हो गया दि सौधन इंडिया में स्टार्ट की समय कि अल्ला उदिन खिल जी जब अब देखेगा कि उसमें जब सौथ इंडिया में जी जाता ठीक है अल्ला उदिन खिल ली तो आपको देखने को मिलता है सुल्तानाार्मी कैपचर एलिफैंट होसेज अन्द सलेव ककी एवे सुल्तान के जो आर्मी थे वहाथी tratar कर ले रहा है और बहुत सारेप्रिशिस मैटल को भी इस में जीत रहे हैं लूटो रहे हैं ठीक है महम्माद फोल्द के सातनकाल के अंत में अभी महम्मद फोल्द का सातनकाल के अंत अगर वबह सता कर्या तो द्हारिया करा मुहम्ममद तूलका सातन कμη अंत जांद में ठीक तेरा से क्यावन में कर देड़ सो यह आप्टर संबाट हम्बलंग विंग तो कहें यहीं सेंची बाराथ छे के बाद देर सो जोड़े कितना था तेरा से कावन तेरा से कावन क्या सबसके टैम में कहा रहा है तो आर्मी ऑफ देली सल्तनत हैं मार्च क्रॉस लाज पार्ट क्या और इस तरह से कहने का मतलों बहुत जादे बड़े अरिया पर कंट्रॉल कर लिया देख सकते हैं बारासो निनाने में गुजरात के पोचिया तेरस तीन में चिता और तेरा से के मिर्द्धर भाड़ चो पोचिया तेरा सु दो तक के देखिये बरंगल को जीदे गया का पेगन उबा कुछ फेल्ड भीव हैं कुछ जीता भी यह सारे है तिक आगे चलते हैं कि कुतुब अल-इसलाम मस्जीद यह मस्जीद है जो आप देखेगा कुतुब अल-इसलाम मॉस्क्यू एंड मिनारेट विल्ट दूरिंग दर डिकेड अब टेवल सेंचुरी बारे में सत लोग आते थे सभाह लगता था यह सारे चीवता रहा है इस पौराने दिली डिली में मिली को पुराना दिली उसे अला गया तो वहां पर ही बुора था कुबत ऑल- इसलाम महजजीद कि यह वह एक चीजों का अप धि Soo की कि महतपुर्暉 है तो उसको आब को याद रखना ऐसा नहीं है कि जो भी जो भी से मैं जो सब लोग आपको याद अखना ठीक है तो यह क्या है कुबतल इसलाम माजीद जो कि तोतोय बिसिकली भारत का प्रथम मस्जीद है इसे कुत्म दिन जया क्या हूं? इन रिवरेंस टुझ अल्ला अल्ला की अबादत होती है यहां पि आल्ला को इबादत मुस्लिम लोग मिली अल्ला की आवा राधना या तो सजदा या तो यह बादत करते हैं घूटने के बल होके ठीक है इने प्रवस्ट और स्ट्री कॉंगरेशनल में स्ट्रीक्ट को बला सोड़ी कहां चला गया तो यह कह रहा है कि यह जामा महजीद क्या बला है जामा यह मस्जीद जामी और जामाजीद लोग जामा हो रहे हैं वहां पर बहुत सारे मुस्लिम आके नमाज पढ़ रहे हैं मेंबर आप दो कॉंगरेशन चूज दा मोस्ट इस्पेक्टेड ल को एं यह जो इमाम था कभी कभी खतवा मत तो का हैнок कि खतवा जारी करता था हर π Rules तबWow क하 कैसे एक रिती रिवासना सब्सक्राइब मुस्लिम लोग मक्रा के साइड में अपना करते थे और जो कि इंडिया से पकbelsी में तिक है कि इससे बोल रही है की बीडा up किया वोबते हैं की बीला क्या गया रही टिक है थो सारे कुछ agome न बहु बहुरे भारत बात के अंदर है जो कहीं ने कहीं इसलाम और मुस्लिम के सरक्षख कर रूप में दिखाई देता है ठीक है कि मोती मजीद है सिक अंदर लोधी ने बना या था ठीक है सुड्रिय को में समय थे माँची मजीद rivalry मोत की मजीद साइए आपका देख सकते फिगर चार में यह देखिए मॉस्क्यू जमाली कमाली है जो 1520 में बना था मॉस्क्यू आफ जमाली कमाली है ठीक है लोदी बंस के टैमें बना ही ध्यान रखेगा आगे चलते हैं एक क्लोजर लूग एड्मिस्ट्रेशन अंदर था खिल जी एंड तुगलग तो अब देखते हैं कि किस तरह से खिल जी के और तुगलग के टाइम में जो प्रसासन चल रहा था वो किस तरह से चल रहा था ठीक है उशिच को देखेंगे देख कॉंसोलिडेशन ओब देखिंग्डम एज वास्ट अस देली सल्तनत निड़ी रिलायवल गोवर्नर एंड एडमिस्टेटर ठीक है बता रहा कि जो भाई एक किंग्डम मजबूत कैसे हो इतना बड़ा दिल्ली सल्तनत था तो दिली सल्तनत मजबूत कैसे रहेगा और स सब्सक्राइब डाई टेकर रहेवेवलग हो जैशतल समय kathema事情 कैसे सम्राज काकर संबसे टर सुल्तान सर्थ सब्सक्राइब मतलो हमें नहीं दिल्य सल्टनत को अधिस्टेटर मत्रसासा की चाहिए तो एक अकेले तो पुराता करने पाएगा अकेले तो पुरा सुल्तान करने पायेगा तो सुबिदार की ज़रोत है और पर सासो ज़रोती देखेंगे कि रैदर देन आपॉइंटिंग इस वह ज़रोती चीफ्टेंट अगोवर्नर अर्ली दिल्ली सुल्तान इस्पेसली इल्तुतमीज फेवर देर अस्पेसल स्लेव पर्चिश फो तेमिलिट्री सर्विस देखें की अ जैसे की सामन्त और जमिदार के अगर हम बात करते हैं सामन जमिदार तो बात मया बट इल् प्रिदने और गुलूमें प्रत्था अम सासन चलता है तो स्टार्टिंग में 1500 अपको पता है विक नहीं स्ने चलिसा कीigkeiten जहल गानी प्रता अपनाया चलगानी प्रता मत क्या हुआ फोटिश लेव 40 मत को चालीस गुलामों का एक समुह था जो पूरी गुलाम बन्स की देखते हैं सासन को चलाता था ठीक है इस चाल्यस जो तहाने प्रता थா चालीस गौाम की प्रता था उसको भड़ा दिया थेंग तो बोला कि इस भंधानभक गॅ आइस धुथ नाम था धुथा वंधगान तो यह अच्छा यह महत्पू नहीं रखेगा वदंगा या बंदगा बदंगा सौरी कहां चला गया चीज़ा को ध्यां रखेगा बदंगा तो उसको बोल रहते हैं बदंगा ठीक है परसी में परसी वासा में डीवर केरफुली ट्रेंड टू मैन सम अब दो मोस्ट इंपॉर्ट पॉलिटिकल ऑफिस इन दे किंग्डम उसे बहुत यह अच्छे तरीके से उन्हें कहने का मतलब की में में पोश्ट पर काम करने के लिए से बहुत है के उसे बहुत किरफुली रूफ से उन्हें ट्रेंजिंग किया जाता था ठीक है इस तरह से ट्रेंजिक करते हैं कि वो टोटे रूफ से अपने माले के उपर डिफेंटênio रहे हैं चो मैंको अब किसमें कि बात करेंगा है तो गुलाम ऑस कर देगा समयरे बातों बेटे के जैसा है बोले जाएंगे बेटे के जैसा इसको गुलामों को बेटों से बढ़कर बोला रहा है बेटों से बढ़कर जहां रखेगा दस उल्तान वर एडवाइस असलेव होम वन हैस बॉट अफ और प्रोमोटेड मस्ट वी लुक आप्टर फॉर इट करा कि एक सुल् सुल्दान का फर्च है कि हमारा भी जिन्दी पर वह अच्छे से देखभाल करें ठीक है और यह बोला कि तभी पूरी जिन्दीगी में कभी योग और अनुभवी गुलाम मिलता है यह बोला कि अगर कि किसी का तकदीर अच्छा ना गुड़ा कोई भी सुल्दान का करें घा कि जीवन में उसको सही से देखभाल करा चाका वाइज में हैब से टेट और यह एट एक्सपीरियंस ते लेटे देशने कि अच्छा बुद्हमान बुद्हमान नों ने बहुत उसमें जो भी लोग उसमें उसमें लोगों ने बोला कि योग और अनुभवी गुलाम जो बहुत योग और अनुभवी गुलाम हो बेटे से बढ़कर है यह सारे चीजे लिखा गया मत उसमें तो आप बताईएगा कि आपको गुलाम को बेटे से बढ़कर मानने के कारण समझ में हाता है कि उसमें आखित क्यों बहुत सरह उसमें विद्वानों ने क्यों बोला इस पीपूल ऑफ हमबल वर्थ हुवर ओफ इन देर क्लाइन तो हाई पॉलिटिकल पोजीशन खिल्जी और तुगलकों ने भी कहने का मता है कि गुलामों का इस्तमाल किया प्रसासन में ऐसा नहीं कि मत फोटी जो था वो तो खतम हो गया था चालिस गुलामों का समोबट टोट आने का स्टार्ट किया जो निमने मतों कहने मतों कि निमनबर के जो लोग थे उनको भी राजनीतिक पैदों पर बैठाते रहें ध्यान रखेगा देबर आपॉइंटेड जन्रल एंद गोवर्नर और वो उन्हीं कि इस तरह से सेनापति के रूप में या सुभिदार के सब्सक्राइब के रूप मतों कहने मतों कहने मतों कहने मतों समझ रहें बातों कि एक तरह से वह चीजों को समझेगा कि बफ़दार है बट राजा अगर मर जाता है या राजा नहीं जितनहीं तो बेटा के साथ उसका बहरले नैए घ्रलम का ठीक है उनके बीच पुरान गुला में हमेशा जगडा होने लगा हमेशा भील दोन भीलने लगे ठीक है यह सारे कान अब देखे आगे क्या है कि देपेटरोनेज आफ देज हम्बल पीपल वाई देली सुलतन असुलतान आलसो सॉक्ड मेनी इलाइट्स अन्द ऑथर अपर्शन तौरिक कि रस दे देली सुलतान फोर अफवाइंटिंग दर लो एंड वेस बॉन टू हाय आफिस क्या रहा है भीया कि जो नीचे तपके के लोगों को जो सुलतान इतने उचे पोस्ट पे बैठा रहा था अब इससे क्या हुआ कि जो उजबर्क थे उसमें जो इलाइट बर्क के लोग जो अम बहुत सरे लोगों नो बोला देखिए ओफिसल्स ऑफ सुल्तान मुहम्मद तुगलक मुहम्मद तुगलक के जो अफिसल्स रहें जो भी अधिकारी रहें अधिकारी उनके बारे में क्या लिखा गया है पढ़िएगा सुल्तान मुहम्मद तुगलक अफवाइंट अजीज खुमर वाइन डिस्टिलर गारा कि ए अजीज खुलर नामक एक कलाल को रखा था अपने मतलव दर्वार में फिरूज हजीम एक नाई को मंक ए तबाखा एक रसोई को अटू गार्डेनर दो गार्डेनर को लाधा एंड पीरा टू हाई एड्विस्टेशन पोस्ट बड़े रांस्टान के मतलव टर्वाbelाग शरडेनर है मथा उस्को भूष्टेशं बठाया एक नाय है उसको पुष्ट म मोण बठाया एक डारु का दारुष बनाने वाला उसको देंजम को मद्सक्त पुच्प उच्चिव क्रोच भाजए थैं शेंज बड़े नेीचर द सुह पू Обязρο découvrir कि इस चोड़े लोगो को इन चोड़े चोड़े लोगो के उचह उच्छ पत पर बैठाने का मतलब है कि राज्जो सुलतान है वो एक तरफ से उसका जो राजनितिक भीवेक है वो पूरी तरह से ना सो चुका है और उसका चौने का चाहत है वह भी एक तरह से बिकार हो असक्षम है सासन करने में इसलिए किसी को भी बठा दे रहा ऐसा बोला गया तो क्या यह बताईए वा वाई डू यू थिंग वर्नी कि शायद सुल्तान सुल्तान ने बर्नी को अलोचना क्यों किया इसके बारे में आपका क्या ख्याल है बताईएगा ठीक है लैग अर्लियल सुल्तान देखिए अभी से आप डिस्क मतों मेंस अनुसर राइटिंग आप क खिल जी और तुगलक ने भी मिलिटरी कमांडर को अपॉइंट किया बहुत अच्छी बात है मिलिटरी कमांडर को अपॉइंट करेगा ठीक है एस गवर्नर ऑफ ट्रेटरी ऑफ वैरिंग साइज अब जो जो भी सेना पती था उन सेना पतियों को क्या कह दिया एक तरह से इल एकता जीकता जाब है इकता्ता दार या मुक्ती ब्लगिया मुक्ती ध्याण अब इनका भी यह एकतार बुलागी अफ्यसे सेना पतियों को ने को मतिवाए जैंका वेला गए gemacht ऋधार लो गया है एकताब आया एकता ऐकता पर अदिक ने बीलाक, बहुताम है। मुक्ति बोला गया आप इस मुक्ति काम था कि मिलिटरी कम पेगन को लीड करना सैनिक अभियानों का अगर कोई भी सैनिक अभियान होता है राजाग दवारा तो तुम भाई हमको मिलेटरी दो तुम ला एन आउडर अपने एकता में जो भी उसका मैं तो कहने काऊंता जो भी जिस एकता में तुम सासन कर रहे हो उसका तो ला एन ओडर कमेंटर रखो ही रखो बट हमें भी मिलिटरी सर्विस प्रवाइट करो अब कह दिया भाया कि जो जितना भी रिवेडियू क्लेक्ट होगा वो सारे सैलरी की रूप में अपने सैनिकों को दो यह बोला गया दे आल जो पैसा मिल रहा है उसे तक तंखवा देता था तो यह बहुत अच्छा तरीका था बहुत अच्छा परवहावी तरीका था उनका जो पत था बंस परंपरा से ना चले इसलिए को एक आदमी को अगर मतों कहने हैं एकता बनाया एकदार बनाया कुछ दिनों बाद उसको आइसा नियों कि दो बहुत दिन तक बैठा के रख देंगे एकता बनाकर देंगे तुसका बेटा भी बोलेगा कि मत उस बेटा मतेक्स बंस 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 वादे चल लेगा तेसे नहीं करना बंस आउतने जलाना एक भी एकता को सौट पिरेट के लिए रखता था अपी बाद द करने कमते एक लेखा अधिकारी को नियुक्त किया गया द्यार रखेगा यहीं लिखा गया एकॉंटेंट वर आपॉइंटेड वाइद स्टीट टूचिक द एमॉंट आफ रिवेन्यू क्लिक्टर भाइद मुक्ति ऐसा तो नहीं है ना कि एक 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 ता देदी एक त अधिक बात करेंगे तो अधिक एक दिल्ली स्ल्टान जो भी था दिल्ली के ऊपर शासन कर रहे तो उन्होंने दिल्ली के आसपास वाले छेत्रों को तो इस चाहते थे जो भी सामन्त थो उसमें जमीदार थे चाहते थे कि वह जमीदार हमारे सामने सामने वह हमारे कंट्रोल में रहे हमारे सामन्त के बारे में अरिश्टोक्रेट एंडरीच लेंडरीच लेंडरीटी उनके विकार करें तो अल्लाव दिन खेल जी ने बहुत करें से स्टेट को अपने अंदर मिलाया ठीक है अन कलेक्शन अब लेंड रिवन्यू अंडर इट्स और और जो भी राजास बसुलने का तरीका था जो राजास बसुलने का जो काम था वह अलाव दुन खिल्जी ने अपने अंदर मिला जो भी एरिया उस उसमें आसपास वा टैक्स अब सीधे दिल्ली सुल्तन के दोरा बसुल जाएगा मतों उनके ऑफिशिल के दोरा अंदर सुल्तान की अच्छे तरीके से का मतलव मतलव माप करते थे और उनका रिकार्ड वहां पे कितना जमीन है क्या है सब कुछ यह अच्छे तरीके से कर रहा था ठीक है सब्सक्राइब और सुल्टान एज रिविन्यू क्रेक्टर बहुत सारे कुछ ऐसे पुराने सामंत रहें जिन्हों ने सुल्टान के अंदर सल्टनत के अंदर एक तरह से रजस्व अधिकारी ग्रूप में काम किया ठीक है टीक है तरी टैप अफ टैक्स तीन तरह के टैक्स के सब्सक्राइब करतर जो कि अगर आप खेति करें दूस्कों पर रगाता था एंन मॉंक्री पसेंट आफ़ीं वीडू ही टैक्स है जितना वह जा रहे हो इसका आधा दो राजा को इसा करता घड़ा को नर्क स唉 है कितना एक था आपका अपका घहर है उसके उपर भी आप पर टैक्स लगता था यह सारे टैक्सेज के बारें बता है किस तरह के टैक्सेज उसे में चला रहा था और बहुत सारे दिकारी भी आप देखेंगा लेकिन अभी हम यहां पे चीजों को डिसकस नहीं करने वाले हैं बहुत बढ़ा भी बन जाएगा ओल्रेडी यह वीडियो जितना बढ़ा बन गया हां बनने वाला है एक घंटे सूपर का ठीक है इस इंपॉरिट रिमेंबर एट लास पार्ट आप अप देली सुल्तान और अभी भी क्या था था कि बहुत सारे ऐसे एरियास थे जो देली सल कर पाना मुश्किल था ना ठीक है यह बोले जा रहा है बेंगाल फ्रम देली एंड सुन अप्ट एनिक से सौधर निकार है कि जो बेंगाल को कंट्रॉल करना अभी भी प्रोलम हो रहा है तो अभी भी अंदर में था ही नहीं ठीक है ध्यान रखेगा अभी भी दिली से बंग को जीटता है तो देखेंगा कि उतने का मत अगर आप देखते हैं तो कि द Candispei सबुस्क्राइब करता ह legit दिनार में खरिता है और नूसरत खांगर दोरा तो यह बहुँ प्रताय लगाल धन की एा लगारत के पुरे भी जाय में तीके यह धिरान अप्लोड़ लोगा ठिक है आई क्या काल यह पाना मुस्किल है दिली से ठीक है यह यह बता जा रहा है कि चीफटे एंड दियर फोटिफिकेशन सरदार और उनके किलावन्दी जो भी उसने छोटे-छोटे जो आगर हम बात करेंगे जैसे कि सल्तनत के अलावा जो भी सर्दार रहे चोटे चोटे वह किस तरह से रहते थे वह किस तरह से अपने आपको किलाबंदी करते थे उसके वारे में इवन तुता जो कि एक अफिरका का ट्रेवलर था इवन तुता जो बेसिकली मुरक्को से वेलोंग करता है वो आया था 14th century में चुदाविय सेतावदी में इंडिया और उसने जो भी एक्सप्लेंड किया कि किस तरह से जो इंडिन सॉब कॉंटिनेंट में जो स बंबू जो भी सर्दार रहते थे अपने आपको पहाड़ों पे चट्टानों से उबर खावड इलाकों में बास के ग्रूप्स बनाकों तो बास का पूरा चरह तरफ से घेरा लगा के इस तरह से मतलों जैसे बीच में सर्दार रह रह रहे हैं उनके जो भी चीज़े हैं और तरह रहारा चारों तरफ से बास का पॉर्डड रेवनाया हो याथ फिर पत्थरों का बांडरी है या तो फिर ना मतलों ओकल खॉर्च जगों पर रहते थे ठीक यह बता जारा है इंडिया बंबू इस नोट हालो कि कर अबहारत के अंदर जो बास था वह सो था भूलो नहीं और वो इस तरह से इंटरवांड रहता तो बास को इस तरह से गुथा याता था था बास को बास को कि इतना है वी बन जाता था कि उसमें आग भी लग नहीं सकता था उस बास के जो भी किलावंदी कि मैं तो सरी सोरी मैं तो बास का जो बांडरी बनाया गया उसमें आग भी नह लग सकता था इतना जवर्द सुरुपस को बनाया गया था और बहुत सारे मिला मिला कि जब इस तरह से गुथा गया तो इतना है भी हो गया उसका जवाब नहीं अब जो भी सरदार इस फोरेश्ट वरहते थे उनके लिए अगर बात करें तो उसमें कैटल्स थे देर क्रॉफ था मतों उस यह पूरे बॉंडरी के अंदर फॉर्टिफिकेशन के अंदर में उनके पसू रह रहा है उनके फसल है यहां पर पानी का विवस्ता है मतों जो भी ब लिखी गई और वुरा कि इसलिए असानी रूप से कोई भी बहुत सफचात अगर बहुत पावर्फुल अगर कोई सैनिक होगा तभी इन सर्दारों को हरा सकता तरवाज सब को हराने की बास बस की बात नहीं है इसलिए बोला है जो भी आर्मी इंट्री करती थे इन सर्दार के इलाकों में फोरेश्ट में तो पहले उस बंबु के जो बॉंटरी था उसको अस्पेशल एस्ट्रूमेंट से मतों अस्पेशल जो हतियार त्यार किया था उससे वह पहले काटता था ठीक है यह मतों दिखाया किस तरह से चीफ्टेंस लोग अपने आपको सुरक्षा के ट्रांक्सियाना इन नौर्थ इस्ट इरान इन 1219 एंड देली सल्तनत फेश्ट देर ओन स्लॉट सून आफ्टर क्या कर रहा है कि मंगोलों ने जो चंगेज खा के जो नेदित्व में जो मंगोल था वो ट्रांक्सियाना मतों उजवेकिस्तान आज के अगर बात करेंगा त आज का जो उजवेकिस्तान है वो पहले ट्रांक्सियाना से जाना जाता था तो पहले-पहले क्या हुआ कि कि इसको जीद लिया था नौट नौट इस्ट इरान को अल्रेटी चंगेज खा जी चुका बारस उनीस में और उसके बाद दिली सल्तनात में भी चंगेज खाने बहुँ ज़्यादा क्रमण किया मंगोले ना प्रेंट्र रऊप्से उत्ता माच दिलिस अलताने क्याल में और यह रहां लाशनी के टाम में को हञाएँ तो अल्लाऊ-धिन खिली के सेंथा में विगार्दा मंगोलवन ने खर साल पहुत खरण किया और इस तरह से इन दोनों को बहुत हैवी रूप से सैनिक रखना पड़ा क्योंकि नहीं रहेगा तो मंगोल कि तता कतवरते कि इनको इसलिए रूप ऩह राती इसलिए इनको बहुत बर्द१ित वर्दस Ц安ी त्यार करना पड़ा ठीक है कहीं न कहीं वह एक तरह सी इनके लिए होती था कि देखते हैं कैसे दोनों सुल्तानों ने इस समस्या से निपता उन चीज़ को हम देखेंगे अल्लाव दिन खिल्जी को बारें पढ़ेंगे और मुहम्मद बिन तुगलक को देखेंगे कि उन दोनों ने किस तरह से मंगोलों को हराया ठीक है कर देली वाट अटक्ट तो अल्लाव दिन खिल्जी ने बहुत बड़ी अस्थाही सेना को लखा क्योंकि दोवारा कर्मन हो चुगा इसको डिफेंस करने के लिए अब मुहम्मद बिन तुगलक ने क्या क्या है कि जबी मुहम्मद बिन तुगलक अपने गद्दी वे बैठता है उसके हैं वो कहने का मतलब तुरसी इतना ज़्यादा है कि वो अल्रेडी मतलब कहने का मतलब मॉंगोलों को हरा सकता है और यह था कि हम ट्रॉंक्शिवाना पर भी अटेक कर सकते हैं इसने ध्यान क्या दिमाग लगया कि हम इरान जो सरुजवेकिस्तान है जहां पर अभी मंगोल बैटे हैं हम वहँ पर भी ऐताक कर सकते हैं इसलिए वह भूत बड़ा आर्मी इसने भी वनाया ऐसे निपतने के लिए और इसने भी आर्मी बनाया निपतने के लिए और इसने घरा वी दियлан क्स्टक्रट्ट अज्याब् topl ص EL के दें अक लिए सबसे पुराना चार सिटी था दिली का उसको खाले किया ठीक है और वहां पर सोल्जरों को बसाया गया दे रेसिडेंट ऑफ ओल्ड सिटी वर सेंट तुद न्यूव कैपिटल दौलताबाद और जो भी वहां के जो रहने वाले थे जो भी नागरिक थे मतव जो भी वहां पर लोग रह रह रहे थे उनको दौलताबाद भेद देगा मतलव रैख्रिकर दक्षिंद परते तरफ एक नया राजधान के उन्हों है दौलताबाद में डौलताबाद कि किसी ने बनाया मोहम भी तौक रख ने और किसको भी दिया अपने वहां पर चुम्धी रोहने वाले थी ठीक है प्रोड़र है टूभी फेड शोले खिलाया था इस वस्टन थ्रू फ्रोड्यूस क्लेक्टर टेक्स फंद लाइन बीटिंग गंगा यामना के बीच में जो भी जगा था उस जगा से जो भी मतलब रिवेन्यू आ रहा है उससे जो भी पैसे हैं उन से इनका खाना पीना चलता अगर आप जितना उप जा रहा है उसका 50% आपको देना पड़ेगा एज टैक्स किसको तो अलाव दिन खिल जी का जो भी था उसे में ठीक है ध्यान रखेगा प्रुडिश फ्रूम द सेम एरिया वाज क्लेक्टेड एस टैक्स टू फीड दार्मी यहां भी क्या था कि उसे एरिया से इनके से मुहमद बिन तूला के समयं भी उसी एरिया से कहने का मतलव जो भी टैक्स जैसे की जो हाँ जिस एरिया रहा वहां जो भी टैक्स है क्लेक्ट होता था और फिर वहीं चीज को खिलाते थे ठीक है बट्टू मीट दर नीड ओफ लार्ज नंबर ऑफ सोल्ड रखा हुआ इतना वाला सोल्डर जो कि हराना मंगोलों को तो उसके लिए चाहिए भाई या बहुत ज़्यादा चीज़े तो इसके लिए सुल्तान ने अलग टैक्स मतलब अत्रिक्त टैक्स बनाया और ध्यार रखेगा इस तरह से वीधित फ्रेम इंड अर्याय ठीक तरह में कि अत्रिक टैक्स यह तो इने एडिशनल टैक्स मतल्या आठास सब कुछ किस के कर 같아 है हो रहा है जो भी solar hey army के लिये army के अर्मी कि यो तार के आजWhen man देखो सबसे महत्मुन जो पॉइंट आपका देगना है अल्लाव दिन जो था वो अपने शैनिको को नगत बेतन दिया किया नगत बेतन तुम काम करो भाया तुमको हम देंगे नगत पैसा ठीक है हम तुमको एक जो के स्टार्टिंग में क्या था एकता देना एक जमीन का टु सब्सक्राइब देली और उनको देली के जो बैपारी लोग है वो कहीं न कहीं समान का दाम बढ़ा देंगे तो अल्लाव दिन इस चीज को रोकने के लिए क्या किया जो भी भिगड़ी कर रोकने के लिए कि एक ऑफीसर बनाया कि जो इस तरह के चीजों को देखे गा कि कोई सब्सक्राइब भी बैपारी अपना समान का दाम बढ़ा ना दे और मेर्चेंट जो भी मेर्चेंट नहीं इस तरह से चीजों को बेचता था जो रेट है उस रेट से यादा पैसा लिया तो उसको डंड दिया था ठीक है ध्यार किया कुल मिला कि हम अभी दोनों के पॉलिसी आज शलाकर था तोंड जैसे कि इसने पैसा ना जेसा तरह से पैसा रहता तैसिनट्री चलाया जिये सस ते सबंबन पॉन अबल धेu से मैडल से बनते नहीं थिया चांधिस नहीं युव उसे उनमेडल था उस्थ से बनता था अब क्या कि या कि कि पीपल इन 14th century did not trust this coin अब क्या था कि लोग उसमें इस सारे coins पे भरोसा नहीं करता है यह सब सोना चान्दी का तो है नहीं कोई भरोसा नहीं था सब्सक्राइब कि अब उन्हों ने दिमाग में क्या किया देखो अभी यहां पे टैक्स चल रहा है लोग को क्या रही कि जो तना जितना का समान में तुम प्रोबलम सजा मिलेगा अब यहां पर टोकन रहे में लोग डिन रखुए लोगार रहे थह कि सोना चांदी निगन के पास था वह प्रस्तिए अपने पास रहे है दिफोंको अस्तेमाल कर न्य और यह सब जो सस्ता करेंसी था इसको डूलिकेट भी बना या बना दा सकता था ठीक है यह मुहम्मद बिन तुगलक ने इससा काम किया था कि इससे उनको प्रोलम जहलना पड़ा आखिर कर ठीक है हम पढ़ेंगे डिटेल में चीजों को बहुत डिटेल में पढ़ेंगे अभी आप देख सकते हो बजार नेतर प्रनाले था बहुत ही बेटरी था इसलिए सारे नों इनका बढ़ाए भी किया और और बहुत अच्छे तरीके से चलता रहा सस्ता सामान सा मिलता था बहुत अच्छे सफ़लाए भी होता था ठीक है यह जीज़िस लिए इसने मंगोल के खतर से कहने का मतलो कंपेगन चलाया का कस्मीर को जितने के लिए बट क्या हुआ हो फेल्ड हो गया ही देन गया फिच प्लान टू इंवेट अभी द्वारा किया गया कि अब हम टांक सिवाना जो उज्विकिस्तान को करेंगे बट एंडिस तरह से अपने लार्ज आर्जमी को वह प्लतावाद में रहो ते सारे प्रोब्लम है और टैक्स बढ़ा दिया ठीक है गंगा यहां में उसमें बहुत जादा करने का मतों के एक तरह से सुखाल भी आया लेकिन भुकमरी आया लेकिन और बहुत सारे लोग वहां पर उनके जो भी लोग थे टैकस के मारे वहां बहु सारे प्लांस को सोचा बट अनफॉर्शनलेटली उसने जितने प्लांस को सचा सही से एक्सक्यूट नहीं हो पाया और इसलिए मुहमद विन तुगलग का जितना भी आप देखेगा कि कहीं ने एक तरह से अनसकस्सफूल हो बट इसका सोच बहुत था हम आगे देखेंगे चल रहा है उसमें हम चीज्डों को देखेंगे और शफसे बडबी बात हमारा पॉलीती का रोज रात को आठ वजे όiden रहोज आठ हुमरा छलता है एकारम लक्ष्मी कांत और निसियाटीं वेशाय से द्रचके भी मौरिण रोज तो आपका बहुत अच्छा क्लिडाया पहले पार ऐसा हुआ इतिहास में कि कोई भी दिल्ली सुल्तान दुल्ली का सल्तनत कि पहला कोई इस साता जिसने मंगॉलोänge के चेत्रों करने का लिए पर्यास किया वो किया था उसने चलिक है लेकिन अला उद खिल ट्लीड क्या दिमाग लिया उसने जितने सचा कहा कि भाई बचो मंगोलों से खिल ठीक है यह क्या थीशनित देह सकते हैं कि दोनों के अलग अलग चीचें है इस तरह से दिली सल्तनत रहा इसके बारे में डिसकस करेंगे टेक है करें टेवल वन देखिए था तुगलक के वा सहीए डिन डिनस्टी आता है और लोधी डिनस्टी आता मैं आपको बताया था गुल खिले तो सुगंद लोटी कहां करके देली और आगरा काने का जो सहीए डि उन्होंने सासन चलाया पूरे इंडिया पर जो भी उसमें जो इरिया था फिर जॉनपूर वेंगॉल गुजरात राजस्थान और सौथ इंडिया में अलग-अलग सवतंत सासक कहने का मतलब हो चुके थे कि लिए वाकरा सासन चला रहे है तो इन एरिया जो दूर पड़ जा अफगान एन राजपूत इसमें ऐसा भी वा कि जिस आप देखेगा अफगान राजपूत इसम नहीं नहीं आपको देखेगा को एक तरह से सासक रूप से रूलिंग ग्रूप आप देख सकते हैं कि यहां पर उदभव होगा ठीक है सम अब दा स्टेट इस्टैबलिश्ट इंदी स्पिरेड वर स्मॉल बट पावर्फूल कुछ ऐसे छोटे छोटे राज का स्थावना हुआ जो कि भाई मतलों छोटा था लिकिंगी बहुत बरस पावर्फूल था उनका परशासने जो चीज़े चल रहे थी और बहुत ही अच्छे तरीके चल देख लिए यह सेरसा अच्छा सूरिय एक तरह से मैनेजर के रूप में छोटे जगह का इसा बना था और उसके बाद इसने भाई मोगल इंपेरर हुमायू को भी हरा दिया था अब पता है कि पनाशबी से लिकिए पंद्रह सो उसके बाद हम देखें तो हमायू का साथन का लादा इसने हुमायू इस बहुत्तु को भी हरा दिया धाना किसा एक शर्षा ऑट देली एन स्टैब्स इस ओवन डैनेश्टी असे तो से शर्षा सूरी जो के एक बिहार के छोटे एलाका में था अब वहां के बाद इसस सूरी को देखें का इसने मोगल को हराने के बाद दिली में अपना स्थाव रखेगा तेट इंटर देट संट बोरो इलमेट फ्रॉम अलाव दिन खिल जी एंड मेर्ड देम मोर इफिसेंट इसने कि इतने भी ध्यार रखेगा जो अलोगन खिल जीस तरह से चलाया अपना सासन को परसासन को सेम चीजिए इसने भी अपनाया और वहुत अच्छे तरीके स सासन चलाया पर ठीक है इसल अकभर ने फिर इस पॉलिशी को फॉलो किया कि भाया इस तरह से चलाया था ठीक है यह ध्यान रखेगा यह सारे चीजह है देटीरी ओर्डर एंड पीस अफ गॉर्ड नाइट अन्ड़ क्रूसेट तीन अधेस पीस अफ गॉर्ड नाइट सब्सक्राइब के बारे में है दा आइडिया फ्री ओर्डर वाज फर्स फॉमुलेटेड इंद फ्रांस इंद अर्ली 11 संचुरी इगर में सताब्दी के पहले में आख देखेंगे कि त्यां रहेगा कि ठीरी ओर्डर एक जो आइडिया था वो फरांस में बना इसमें जो हमा चला लसे तैं ये सूसाइटी थिरह सूसाइटी था चेर्श के द्वारा भी में तो बहुंच जाथा सपोर्ट किया गया एक तरह से एक नया बना इस तरह से ठीक है इस तरह से नया गरुप बना युद्धा ग्रूप जिससे बोला गया नाइट क्या बोला गया नाइट्स ते चर्च पैटरो नाइच इस ग्रूप एन यूज तो शॉर्च में जो ग्रूप शयुक्त इस ग्रूप को चर्च निस रख्शन प्रदान किया वह ग्रूप था निट गूप हास काम कहता भाई कि इस आई डिया को पीक्ष ओफ गवड टीख पीके कोट के जो आइडिया है उसको हम लोग क्या करेंगे उसको चीज को बढ़ा प्रफग्रेट करने का काम इसे ने किया ठीक है अपने आप में नहीं लड़ो और इस और क्या करें कि मुस्लीमों के खिलाफ कंपेगन को जो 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 जेरुसलम था देहां रखेगा जेरुसलम जेरुसलम जो कि अधिया रखेगा जेरुसलम का बार हम देखेगा अभी बहुत यादा ये न्यूज में है जेरुस्तरम और फिलिस्टीन का जो मुद्दा इज्रायल का और बहुत इसका बहुत बड़ा कहानी रहा है इसको पर हम वीडियो बनाएंगे 40 45 मिनट का टाइम लेगा बहुत सारे वीडियो यूट्यूब याद चुके हैं बट मैं भी बनाओंगा इस पर चीजों सम्झाओं वह किस तरह से होता है तो यह कहाने उस समय के जेरुसलम के बार मतारा कि जेरुसलम को जो कप्चर कर लिया था मुसलिम होने उसके बार में कहा गया कि इसलिए बहुत सारे एक तरह से धारम धारम यूद हुए इस चीज को लेकर ठीक है ध्यार रखेगा और यह देश्किंग देशनाइट डिनाट विलॉंग टुलांग टुलास ऑफ नोवेल बट वाई दे इंड एलेवें सुन्चूरी फ्रांस लेटें जर्मनी हमब और और यह बता जा रहा है कि हालाकि यह जो भी आप ध्यान रखेगा यह नाइट थे वह जुरी नहीं था कि वह बहुत नोबल क्लास से थे लेकिन हम देखते हैं कि 11 सेंचूरी के इंड में फ्रांस में फिर उसका जर्मानीम देखते हैं कि कहीं न कहीं यह इनको जो भी सब वैरिय रहता है एक यह जो लास्ट में हमारा इसको भी समझना चाहिए यह बर्ली से हमेसाथ ज्यादा समन्दित रहता है ओके तो यह सारे कुछ के उचंस हैं आपको बनाना है यह बहुत अच्छा चैप्टर है तो इसको एक जितने भी सवाल है आप पूरे को बनाएगा खुद से बनाने हैं जो आपके छाए और पहले बार मैं जो आपको देहां रखे का एक आप एक वर आप क्या आप कर रहे होगे लिए यह लिए पर मेरी विदियो के देख रहे होंगे 2-3 वर आप करिएगा तीसरा बर आप इस होगा कर एगा कि नोट्स मनाएगा ठीक पूरे चीज़ से हमारा क्लास 7 भी खतम होगा फिल्म चीज़ों को आगे किलर करेंगे ठीक